रामगड उप्चुनाव होने वाला है हर दल लगभग तयारी कर चुका है माना जा रहा है कि NDA के तरफ से आसू को ये सीट मिलेगा और इस बार जहारखंड पार्टी ने भी अपनी दावेदारी ठोग दी है और जहारखंड पार्टी के कारेकारी अध्यक्ष हिस्समें हमारे साथ है अजिस सब पहली बार आपकी पार्टी ने स्ट्रॉंग तरीके से कहा कि नहीं इस बार हम कंड़क्ट करने जा रहे हैं एलेक्षन या आपकी वेक्तिजत इच्छा है या पूरे पार्टी ने एक मिजाज बना लिया है कि इस बार उमिद्वार देंगे देखिए जहा समय तक यह पार्टी जो है वह सुसुट जैसी हो गई थी परंटु जिस तरह से विखरा हुआ है और वर्तमान में जो पार्टियां यह सासन कर रही है या पूर में ऻीरिय दिन्यों नैंकियाख वह वैसा नहीं रहा है जिसे राजी की जन्ता कुछ हो सके संथो सके ने ज़रूर कंप in दिन है कि अब वेस पे और मजबूती से जन्ता के बीच में जाएंगे। हमारा देय है कि हर सीट पे एक साप शुत्री छवी का उमिदवार हो, पढ़ा लिखा उमिदवार हो, वो अपने छेतर का जाना हुआ व्यक्ति हो और उसकी एक जिम्मेदारी हो समाज के प्रती। इन सभी बातों को हम लोगों ने ध्यान रखा है, पार्टी में कई एक बार चर्चा होई है, और पार्टी ने यह सपस्ट किया है कि उप्चुनाव जो होंगे रामगड में उस पे अपना उमिदवार देगी और एक पढ़ा दिखा उमिदवार देगी, एक स्वक्षवी का व और मैं भी एक उमिदवार के तोर पे पार्टी के समख्ष रहूंगा, यदि पार्टी उचित समझेगी, तो मुझे भी चुन सकती है, अपना उमिदवार बना करके रामगड उप्चुनाव में जो चुनावी समर है, उसमें ख़ड़ा होने करे लेकिन यह तो उप्चुना है, इससे ना सरकार के सेहत पे कोई असर पड़ेगा, ना ही कुछ परिवर्तन आएगा, तो आपको नहीं लगता कि फिर अन्य दल जैसे AIM उस टाइप का आरोप आप भी लगने लगेगा आपकी भी पार्टी में, कि किसी के आपके खड़ा होने से किसी को मदद तो किसी को नुकसान पहुंच रहा है. तो मैं क्यों माननू कि में किसी से कम हो, और वहां की जनता मुझे कम क्यों आके गी? तो ये बात कहना बिल्कुल जलत है कि हमारी पार्टी किसी का सहयोग या कि सिका मिरौध करने के लिए कड़ी होगी. मेरी पार्टी अगर खड़ी होगी अपना केंड़ेट लेकर के वहाँ पे तो बिल्कुल चुनाव जीतेगी ही मैं ये लगबत इस पर्श तोर पर कह सकते। कितना प्रतिशत मानने की जिससे अभी हम बात कर रहे हैं वही हो सकता मेदवार जारखंड पार्टी का। इसमें कितना प्रतिशत लगते। देखिए ये कहना बिल्कुल सही नहीं होगा कि मैं कारकारी अद्धक छोकर के स्वयम निर्ने लेने लगो। ये एक ऐसी वेवस्था है डेमोक्राटिक वेवस्था है जहां पार्टी के काफी सारे ऑफिस बेरल्स होते हैं अन्य पदादिकारी होते हैं ये सारे बैठ करके समय कित तौर पर हर विश्यों पर चर्चा करने के बार निर्ने लेंगे और उस हिसाब से मैं बिल्कुल अपन उमिद्वार के पीछे खड़ा होकर के उतनी मेनत करूंगा देखिए मैं वैसे ही काफी ब्यस्तर आता हूं मकालत के पेसे में काफी क्राम है मुझे तो मैं निरास भी नहीं होंगा यदि पार्टी मुझे नहीं चुनती है महां चुनाव लड़ने के लिए लेकिन मैं कुस ह होंगा मैं काफी प्रसंद रहूंगा यदि पार्टी ये तय करेगी कि मुझे रामगण का उप्चुनाव लड़ना है केंडिडेट पर बात छोड़ बेजे तो क्या यह माना जाए कि हंडेट परसंट ये तय हो गया कि जार्खन पार्टी का कोई भी उमिद्वार जरूर हो एक स्वक्ष छवी का कैडिडेट जरूर होगा वहाँ पर और एक ऐसी छवी का कैडिडेट होगा जो बुद्धी जी वी वर्ग से आता है पढ़ा लिखा है युआ है और अनुभवी है इस तरह का कैडिडेट हम लोग जरूर चुन रहे हैं और हमारी पार्टी जो भी निर के साथ रहुआ एक आखरी सवाल है मेरा आप समाने तोर पे जब जाएंगे तो आप वही बाते कहेंगे चुनाओं में जो कंस्टिटूशनली राइट है जो सचाई है लेकिन राजनीत भावनाओं से चलती है लोग अगर सजायाफता भी हो जाते हैं तो जनता की अदालत मे आपको क्या लगता है कि द्वंद की आप इस्थिती में रहेंगे क्या बोले क्या नहीं बोले बुलने से पहले सोचेंगे या फिर जिस तरीके से अदालतों में आप वही बात बोलते हैं जो कंस्टूशनली राइट है सिर्फ वही बात को बोलेंगे या फिर आप नाप जो करती हैं यहां की नीतियां यह राज सरकार के लुभावने वादे यह सब कुछ यहां की जनता ने देखा है इसलिए हमारी पार्टी या हमारा कोई भी केमिटेट किसी जूट की बुनियाद पे खड़ा नहीं होगा और सच की बुनियाद पे कानून की बुनियाद पे संविध हो सकती है जिससे पूरे राज में अमन चैन की परशिति हो मैं आपको सपस्ट करूंगा यह मैंने अपने वाल पे भी लिखा है फेस्बुक पे भी लिखा है तुटर पे लिखा है कि जब राज को चलाने वाले अधिकारी आई-एस, आई-पी-एस, स्टेट सर्विस के अथोरिटीज या स्टेट पुलिस सर्विस के अधिकारी, इंजीनियर, डॉक्टर सब ये पढ़े लिखे अनुभवी लोग होते हैं तो उनके उपर बैठने वाले मंत्री या इमेले जो हैं उनको उनसे भी ज़्यादा बुद् आई-एस वर्सों में बहुत सारे ट्राय एरर हुए है, लोक लुभावन घोसनाय की गई है, जो सर्फेस पे उतर नहीं पाई, जिसका कोई लाब किसी को नहीं बिल पाया, राज की परिस्थिती बद से बत्तर होती जा रही है, और पुरे राज में ब्रस्टा चार ब्याप हो गया है, इन सबी चीजों से बाहर निकलने के लिए हम लोगों ने तय किया है कि राज की गुद्धी जीवी नुभवी जनता, राज के वैसे लोग जो साप्च सुत्री छविक हैं और सच्चाई के पत्पे चलते हैं, उन्हीं को हम लोग चुन करके अपनी पार्टी का कै जान सबाचुनाओ में भी और उससे पहले के लोग सबाचुनाओ में भी हम लोग अपनी कड़ी उपस्थिती और एक सपस्ट उपस्थिती दिखाएंगे, मैं समझता हूं सपलता भी जरूरात लगेगी, जिस तरह से लोग हमारी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, जिस तर सबकार से भारी संक्या में हमारी पार्टी से जुड़ रहे हैं, मैं काफी उत्साहित हूं और मैं समझता हूं कि हम लोग वो सब कुछ कर पाएंगे जो अब तक इस राजिय में नहीं हुआ है और जाहिर है, वो सब कुछ जो सम्मिधान के दारे में आता है, जो कानून के द बला हो, जिससे यहां के मैलाओं का बला हो, जिससे यहां के किसानों का बला हो, जिससे यहां के अल्पसंक्यक समुदाय का बला हो, यह सब कुछ हमारी पार्टी और हमारे पार्टी के कारिकरता और हमारे पार्टी के उमिद्वार साबित करेंगे इस राज में यह मैं दाव पार्टी का लॉट कराएगा शुरुवात हम रामगड़ू चुनाव से कर रहे हैं लेकिन आगे आने वाले राज में जो भी चुनाव होंगे चाये वो लोक सबाका हो या विदान सबाका हो पार्टी अपनी दमदार उपस्तिती दर्ज करेगी शुक्रिया विवेकानन्द विद्यमंदर स्कूल एक CVSC-affiliated English Medium Coed School है हम सुक्षा के साथ संसकार देते हैं